थंबनेल पे पहले ही लिखा हुआ है result expected date as of now, expected date. अगर आपको एक्सपेक्टेड का मतलब नहीं पता है तो उन्हें ये वीडियो नहीं देखना चाहिए। दूसरा चीज, जो रिजल्ट का Expected Date नहीं जानना चाहते हैं उन्हें भी ये वीडियो तुरंत बंद कर देना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो उसी बारे में है। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट मेरा जाकर के देखिए, उसमें मैराथन्स, जितना रिवीजन क्लासेस मैंने लिया है, जितना रिवीजन क्लासेस हमारी टीम ने लिया है, मैराथन्स हमने लिया है, उतना और कहीं आपको नहीं मिलेगा क्वालिटी कंटेंट के साथ। ये बात आप भी जानते हैं, चाहे वो आरटीपी हो, चाहे एमटीपी हो, चाहे रिवीजन सेशन हो, चाहे मिशन सेशन हो, ठीक है, हर तरह का सपोर्ट आपको दिया जाता है और जारी रहेगा। बहुत ही जल्द जो है हम लोग जो है दो तीन हफ्ता में अपना रिवीजन सेशंस वगैरह जो है सब स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, तो उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। अब आते हैं रिजल्ट के Expected Date पर, बट उसके पहले मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा, अभी तक अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं मतलब आप मेरे से प्यार करते हैं, चैनल को Subscribe कर दीजिए, प्यार को पुख्ता करने के लिए बेल आइकन पक्का से दबा दीजिए और ज्यादा से ज्यादा ये वीडियो को शेयर भी करिएगा, ठीक है। चलिए जनाब, result expected date for the final student जो मेरे को पता चला है, ठीक है, वो है by fifteenth of July. Yes, any time. So final students के लिए by fifteenth of July and intermediate students के लिए वहां से एक हफ्ता के अंदर। सो 15 जुलाई एंड इंटरमीडिएट के लिए within one week from 15 July. बिल्कुल these dates are tentative और एक दो दिन ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। तो जो भी मेरे को इंफॉर्मेशन मिलता है मैं सोचता हूं कि आप तक पास ऑन कर दिया जाए और इसका कोई पर्पस रहता नहीं है, ठीक है। शॉर्ट वीडियो था, ऐसा नहीं है कि तुम्हारा पूरा मतलब टाइम तबाह हो गया, घंटा दो घंटा हम लोग अंड संड बात कर लिए, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। तो प्रोडक्टिव चैनल है, पॉजिटिव चैनल है, खाली पॉजिटिविटी ही आपको यहां पर मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा। Revision, mission, marathon are all coming your way bigger than ever, एकदम जान लगा देंगे आप लोगों के लिए। तो चैनल Subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट भी जो है ना वो दीजिएगा भाई कि रिविजन्स वगैरह, मिशंस वगैरह, मैराथन्स वगैरह, क्या आप उसका एक्साइटमेंट के साथ वेट कर रहे हैं, ठीक है, और रिजल्ट्स का आ, आपको कितना इंतजार है। चलो take care, do comment and let me know. Thank you, bye bye. और अगर कोई स्पेशल टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं वो भी मेरे को बताइएगा, मैं बनाऊंगा।